और मैने क्या इता है , में आप क्या करते हो ? लों पर पर खुपा देते हो ? जैसे मैं इसको चुपा दूंगा , जिसेप कैसा बनेगा ? कैसा बनेगा ? सीथचो जानते हो ना , इसे जू लाता था बचचपनमे यहाँ पर से लोगोस твоa है , यहाँ पर से लोगोस so तो यह वही सीसो है, सीदा करों के सीसो बन जाएगा न, तो शेप कैसा होगा? सीसो शेप, सीसो शेप, तो चलो, आज स्टार्ट करते हैं हम लोग, वैलन शेल, इलेक्ट्रोन पेर, रिपल्चर, क्यों हो रहे? तो हमारे एडिंग है बच्चो आज की, वैलन शेल, शेल, प्लेक्ट्रोन, पेर, रिपल्चर, थियोरी, इसको आप शॉट में बोलते हो, वी एस इपी आर, थियोरी, जगो? इस बात को समझो बच्चो, अब तक आपने hybridization पढ़ी, जहां से आप geometry बता रहे थे, लेकिन वी एसी पी आर थियोरी का काम क्या है? यह आपको help करती है, किसी भी molecule के shape को predict करने में, तो किसी भी molecule का जो shape है, structure है, shape है, कौन बताता है? वी एसी पी आर थियोरी बताते हैं, तो this theory helps, helps to predict the shape of, the shape of molecule, molecule की shape को बताने में क्या करेंगे, यह theory, help करेंगे, कैसे करेंगे, देखो, 3 points मेने आपको पहले लिखवाये थे, the pair of electrons, जो पेर of electrons का मतलब सिर्व लोन पेर नहीं होता, लोन पेर और बांड पेर दोनों होता है, तो लोन पेर और बांड पेर दोनों होता है, तो the pair of electrons, हम लिख देते हैं, the pair of electrons, loan pair और बांड पेर तेंग्स तो अक्युपाइब दोनों को देखोगे, अलग अलग ही देखोगे, तो हम क्या बोलेंगे, प्राएब लिखन प्रिखन, यृफरीग सूर्ण लिखन अलग होता है, पर दोडेपल्य मौप सेयर दुपस, सहितता हॆच, मौर्ण अराउंड सेंट्रल एक यहांने इलेक्ट्रोंड प्या है सेंट्रल एक्टम के अराउंड स्पेस में वो पॉजिशन्स को अक्युपाई करते हैं जहाब हमकी रिपल्चन क्या हो जाए कम हो जाए बोलो पता चला देखो कैसे पहले हम रिपल्चन कि बाध करते हैं, अगर हम भात करें रिपल्शन के ऑर्डर की बाध करें, यह दो सबसे घदा रिपल्चन होता है लोन पेर और लोन पेर के बीच में, इसी वज़ाएसे याद करो, वेज़ यह वाइस पूर में और वाट पर नहीं ता जिसकी वाइसे रिपल्चनब बहुत कम था एनस्ट्री में लों पर आती बॉंड एंगल चेंज हो गया अब वाटर के मॉलीक्यूल में और लों पर आते ही और लों पर बढ़ गयी तो रिपलशन और बॉंड एंगल और च बताता हू, हमने molecules बना रहे हैं, सबसे पहले बना रहे हैं CH4, जब मैं CH4 बना रहा हूँ, तो CH, H और H, अब यहां पर सारे के सारे bond pair हैं, यहां पर जो repulsion लग रहे हैं इनके बीच में, यह जो repulsion यह कौन से है? और इनके बीच के एंगल जो होता है वहता है 109 दिगरी 28 मिने लेकिर अगर आप बनाओ NS3 तो देखो NS3 में क्या होगा नाइट्रो जाने टीन हाइट्रो जाने और एक लोन पेर और अब देखो यहां पर हो रहा है लोन पेर भोन पेर रेपल्श अब लट कर भागे जिसकी वैसे इसको रिपर करकार ऑखे ऑन पास में आने के वैसे जो बॉढंड हेंगल होगी कितना हो जाता था यहां पर इनके बीच में लोन पेर लोन पेर रिपल्शन इसके वैसे बहुत दूर जाएंगे जब यह दूर जाएंगे इनका गैप बड़ेगा तो क्या करेंगे इस तरह पाई होगे तो इसको भी रिपल्शन लगेगा? लोन पेर बॉण पेर लगेगा जिसकी वैसे दौनों पेर पास में आ जाएंगे क्यूंके बॉण पेर बॉण पेर रिपल्शन उक्से कम है न तो लग यह भी रहा है इस लग रहा है इसनी एकदम पास नहीं है और अब क्या होगा बॉंड एं और Siubaist ब्रेंगल चल्पाइब कि भी कि बात होगी तो क्य शुआता है और मिल्टीबल बॉंड रिपिज है मैं इसी तरह से किसा होगा multiple bond और single bond गा और सबसे कम repulsion किस כा होगा single bond और single bond अभी जब structure दंगा तोös खुश gefें अभी आई गहीत हैं नोहाँ पे देखना साओं करने केगी।र मुंूरोLE किलियर हो ही, और यह जो मैंने रिपल्चल लिखा है यह लहां लिखी हुई है अब क्या होगा अब next point the most important point point क्या है हमारा position of loan pair या फिर multiple bond loan pair या multiple bond की position क्या होगी जब भी एक से जादा loan pair है तो हम नॉर्मली उन्हें साथ में रखते हैं SP3 hybridization कर यानि अगर आपकी hybridization SP है या फिर SP2 है या फिर SP3 है अगर इन तीनों में से कोई भी आपकी hybridization है तो position of loan pair या multiple bonds होगी वो anywhere हो सकती है कहीं पर भी रख सकते हो बस याद रखना अगर एक से जादा loan pair है तो आप उनको साथ में रखोगी तसे मैंने रखते हैं वाटर में वाटर के hybridization क्या है number of sigma bond plus number of loan pair sigma bond दो loan pair दो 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 चार याने एक एस और तीन पता ही तो अपने को clear है दूसरा point अगर hybridization SP3D है तो position क्या होगी loan pair की तो loan pair हमेशा present होगा loan pair या multiple bond present at equatorial position अगर यह बाते याद है याने यह points याद है तो अरे यह बाते याद है तो हमारे structure बना लोगे लास्ट अगर hybridization SP3D3 हुई तो फस्ट अगर एक loan pair है तो प्रेजेंट होगा तो सारे structure बना बना कि सब सम्झाऊंगो आप यह ना एक बार आप इसको note किर लो देन तरह हम structure structure के लते हैं ना करो जाना चलो तो आप कुछ structure देखते हैं वाटा molecules की है ना अब यहां समझाएगा आपने को देखो कुछ structures की बात करते हैं जैसे सबसे पहला structure में बात कर रहा हूँ आपसे XCF6 ठीक है सबसे पहला हम लोग बात कर रहे हैं molecule XCF6 अब जब भी आपको molecule दिया है और आपको उसका shape बनाना है सबसे पहले कि अगर उसके hybridization निकाना है सबसे पहला क्या करना है उसके hybridization निकाना है तो मैंने side में छोटा था XC बनाया मुझे पता Xeno नोबल गैस और नोबल गैस के valence shell में कितने electron होते हैं आप 6 मतला 5 fluorine है और fluorine हमेशा single bond याद रखना oxygen हमेशा double bond बनाता है है ना बागी सब single बनाते है ठीक है nitrogen triple bond बनाता है बागी सब single बनाते है तो oxygen nitrogen को छोड़के सबके bond single बना होगी है ना तो कितने fluorine है 6 fluorine है कि इन चार पांच और चैंप और एक क्या गया loan pair हाइव डाइशिन चेक करो एक दो थीन चार पांच और एक साथ साथ का मतलब एक स इन पी और तीन वी 3, 3, 6 और एक साथ हो गया रहा है, तो SP3, B3 hybridization हो गई, अब ज़रा ध्यान से देखो, loan pair कितना है, SP3, D3 में loan pair कहां पर रखते हैं, equatorial position पर, यानि अगर मैं structure बनाओ, तो मैं XC, और देखो, fluorine, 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 ये एक loan pair बनाया, और एक fluorine, और एक fluorine, दिखा, देखो, जो structure कैसा बन रहा है, देखो ध्यान से, दो प्रामिड उपर, square by pyramidal, या octahedral, लेकिन इस loan pair के repulsion की वैसे क्या है, दोखो, ये fluorine थोड़ा उदर खिसका हुए, याने exact octahedral नहीं है, इस repulsion की वैसे कैसा हो गया, distorted octahedral हो गया, इसका मतलब, अगर आप geometry की बात करो, तो geometry तो क्या है आपकी, पेंटागनल, याद करो, मैंने कल के lecture में जब hybrid action पढ़ाई थी, तो वहाँ पे SP3D3 की geometry बताई थी, क्या थी, pentagonal, bipramidal, bipramidal, लेकिन अगर हम shape की बात करेंगे, तो दोखो, shape change हो गया, shape क्या हो गया, distorted, distorted octahedral, जेखो बाई चला, जेखो एक और लेते हैं, example number second, SF4, जैसे मैंने बोला SF4, sulfur की valence shell में कितने electron होते हैं, अब SF4 है, इसका मतलए कितने fluorine, चार fluorine, जेखो मतलए रख में बना रहा हूँ, चार fluorine और एक lone pair, hybridization count करो, एक, दो, तीन, चार सिग्मा और एक lone pair, यहने पांच, पांच मतलए SP3D, एक और तीन, चार और एक पांच, अब देखो, एक lone pair है, SP3 hybridization और lone pair होता है, equatorial position पे, अचार बताओ, अगर hybridization इसकी SP3D है, तो इसकी geometry क्या होगी, geometry क्या होगी, trigonal, bipramidal, bipramidal, और हम दो geometry के basis भी structure बनाते हैं, तो sulfur, अब, एक fluorine, दूसरा fluorine, तीसरा fluorine, चौता fluorine, और trigonal में एक आगया lone pair, जो कौन सी position पे आ रहा है, equatorial पे आ रहा है, तो वैसे तो देखो, अगर आप ध्यान से देखना चाहो, तो यह triangle तो बना रहा है, और दो primit भी बना रहा है, जिसकी वैसे geometry तो trigonal, bipramidal है, लेकिन अगर मैं shape क करूँ, अगर मैं shape की बात करूँ, तो इसका shape क्या होगा, देखो, अगर मैं इसको मिठा दूँ, और मैंने क्या कहता है, शेप में आप क्या करते हो, लोन पे को छुपा देते हो, जैसी मैं इसको छुपा दूँगा, तो shape कैसा बनेगा, सीसो, कैसा बनेगा, सीसो जानते हो होगा सी सोशेट सी सोशेट बलो पाजला है आसान बता पाओगे चलो अगला बात करते हैं अभी बहुत सारे स्ट्चर्चर पढ़ने हैं अभी तुमने स्टार्ट किया है तुमसें 15-20 स्ट्चर पढ़ने हैं ठीक है नेक्स्ट मेरा फेवरेट थार्ड आई तरी पॉजिटिव कि अब चार्ज आ रहा है तो भी यह चार्ज वाले प्रकुशन आने चाहिए अब दिखो सुनो चाहे पॉजिटिव चार्ज हो चाहे नेगटिव चार्ज हो आप इसको दोगे आज के बाद सेंट्रल इटम को दोग यहान बनाया iodyn Center अब iodine किसी family member है ह evolves न न कहा मदने होते हैं येक्ट्रोन साथ एक्ट्राइन होते हैं को उससे क्या हो रहा है दो इम चुट रहे है अधוס सिंगल मॉद भड़ाते हैंH będziemy क्या born добав बोला था औक्सियान दूबल बनेगा इत्रोथ ने ट्रिक्टल बनेगा अधरवाई सारे बाइगे सिंगल बनेगे तो आउड़ी ने सिंगल बाइग नोंपेर खांट दरो कितने हैं ओहू आई पॉसिटिव ना पॉस्टिव दो एक लेक्ट्रोन गायब कर दो कि मैंने क्या ब तो इसके हैं ? SP3 बोलो दीख रहा है ? अब SP3 आब नो इसका मतलभ जमयक्री सौ क्या होगी ? जमयक्री सौ क्या होगी ? प्लेटरा हैडरल नेकि नर्ण मैं शेप की बात करूं, तो आयोडीन है, उससे एक आयोडीन यहां जुड़ा हुआ है, एक लोन पेर और दूसरा लोन पेर, बोलो, शेप कैसा? कैसा? वी शेप, वी लिख वाया है ला? तो कैसा शेप? अगर हम शेप की बात करें, तो कैसा शेप? V shape निया शक्षी को क्या बोलते है bank shape V shape होगा या पिर bank shape होगा या angular shape तीनों में तो कुछ मुंद भोल सकता है angular shape यह लिख दो angular shape तीनों सही है दोलो पह जड़ा हुम कोई बात नहीं अब जो बोलना वो याद रहती है ना जैसे हम आगे बढ़ते रहेंगे चीरे चेंज होती रहेंगे ठीक है नेक्स्ट फॉर्थ देख फॉर्थ आई थ्री नेगिटिव अगर आपके पास नेगिटिव है तो नेगिटिव पी किसको दोगे सेंटर एटम को दोगे अब आइवडीन की वैलेंशेल में वैसे कितने लेक्ट्रोन होते हैं एक दो तीन चार पाच्छा और एक साथ लेकिन न अब मुझे बताओ हाइबराइशन क्या होगी अगर दो सिगमा थीन लोन पे याने तीन और दो पाच याने SP3D अगर SP3D हैबराइशन है याने SP3D इसका मतलब जोमेट्री क्या होगी ट्राइगोनल वाई ट्रामिनल Trigonal Bipramidal Geometry अच्छा जोरे मताई, SPT3D में लोन पे रखाँ रखते थे है टो आयोडीन आपके पास, आयोडीन के पास त्न जोन पी और तो तीन दोहू कितने भी हो आप आक पूसार रखोगे और बार्थी दो अब अगर मैं स्वेप की बात करूं इता श्ä…! छफ की हम बात करें तेक। में श्टेट लाइन दिख रही है। अगर मैं लोन पेर्स को छुपा दूँ इस ट्रेट लाइन दिख नहीं है इसका मतलब क्या है स्ट्रेचर लीनियर प्लेनर इसका लीनियर प्लेनर बूलो पसा चला है ना असान कर पाओगे चलो अभी तो चारी हुए बहुत सारे करने तो फटाफट से इसको नोट करो दें फिर आगे करते हैं तो आगे पढ़ते हैं नेक्स्ट अम लोग बात करते हैं CLF3 के बारे में और थी कही सारे स्ट्र junction उर्क पमढ़नें क claro कोई भी ऐसां इस इ्ट्रोच निरैक अला पर लगे एक किस बारे में झाले बात करें पेशितन हैं प्रिफ्ध हमारा dual अब CLF3 की बात की तो क्लोरीन है क्लोरीन है हेलोचन वेलेंचल में कितने लेक्ट्रॉन साथ में तीन से खुण जुड़ा हुगा है फ्लोरीन तो दो क्या हो गए लोन पे है तो है इस्पी 3D तीन सिगमा और दो लोन पे है याने पांच तो तो SP3D और SP3D की जोमेट्री क्या होती है हाँ SP3D और जोमेट्री क्या होगी ट्राइगोनल भाइप्रामिडल और याद करो SP3D हाइपेडाइशन पर रखा रखते थे एक्केटोरियल पोजिशन पर तो एक्केटोरियल पर रखेंगे तो CL CL में एक लोन पेर आगया इस पोजिशन पर एक आगया इस पर अब अच्छा कौन इसको मुलों क्या बोलते कैसा शेप है टीशेप कैसा शेप है टीशेप है है ना असंद सेम इसी तरह सिक्स जाप अल्रेडी पढ़ चुकियो लेकिन फिर भी बता रहा हूं क्योंकि वह हमें पता होना ही चाहिए इंपोरेंट है एनस्त्री तो नस्त्री की अगर हम बात करे नाइट्रोजन की वेलेट्रोजन में इतने या यो और एक यह बोलो बहुत है स्पीध्री और जोमेट्री जोमेट्री क्या हो गई है टेट्रम है अगर आपको जोमेट्री याद नहीं है तो फिर आप इस चर्शन नहीं बना पाऊओंगे आपको पतार्य जाहिए ऑसी की ज ट्राइगोनल प्लेनार, SP3 is tetrahydral, SP3D is trigonal bipramidal, SP3D2 is octahedral, SP3D3 is pentagonal bipramidal, यह याद होनी चाहिए, अभी सच्छे बनेगा, अब देखो, NS3 यह tetrahydral है, और हमने क्या बोला था, SPO, SP2O या SP3, लोन पर को आप कहीं पर भी रख सकते हो, तो लोन पर को हमने यहाँ पर रखा, और इसके आप 3 hydrogen, अगर हम शेप की बात करें, तो मैंने आपको पहली बताए था, शेप में हम लोग सिर्फ बॉन्ड पर देखते हैं, लोन पर नहीं देखते, तो जैसी मैं इसको छुपाऊंगा, तो यह एक प्रामिड जैसा आपको दीखने लगे, इस तरह से, प्रामिड बाई मत लगा देना, ट्राइगोनल प्रामिडल है, है ना, नेक्स्ट, वाटर, वाटर भी देख लेते हैं यार, यह चीज़े देखने बहुत जरूरी है, तो लोग नेक्स्ट बात करना हैं, किसका रहें वाटर, है ना, और भी मॉलिक्यूल देखते जाएंगे, लेकिन य मॉलिक्यूल से, क्या चीज, आई थी नेकीटिव दरवा दिया, चलो, हाँ, सेवन्थ, है एच्ट्वो, सेंट्रल एटम को होने, ऑक्सीज़ दर है, ऑक्सीज़ दर है, ऑक्सीज़ में कितने एलेक्ट्रण में पिटा, छे, चार पांच, छे, दो हाइड्रोजन है, और दो उने लोन पेर, यहना है इएट्री क्या होगई? ऐस्पीथ्री, जोमेट्री क्या होगई? जोमेट्री बोलोhrlich है, गया सकते हो लेकिन अगर एक से जाध है तो उने प dealing with pair में रखो यह आप एक साथ रखोगी, तो इसलिए मैंने अक्सीजन के लोन पेर होगी, आप पेर में रखा, देखो एक लोन पेर ये रहा, एक लोन पेर ये रहा, देखो H, और H, वाटर, और अब अगर मैं शेप की बात करू, तो शेप कैसा है इसका, कैसा है, V शेप, यहा लगते पेर शेप कैसा है विटा आगे, V शेप, या फिर बेंट शेप, या फिर अंगुलर, या देख, नेक्स्ट, ए, XC, O, F, O, XC, O, F, O, चलो, बनाओ जैनो, बोलो, वैलेंशेल में कितने एलेक्टरोन, आठ एलेक्टरोन, और अक्सीजन है एक, और मिशे क्या बनाता है, डबल बॉन, तो लो, डबल बॉन्ट से एक औक्सीजन लगा, चार फ्लोरीन थे, दो, तीन, चार, एक लोन पिया, काउंट करो, अब थीन, चार, पाँच और एक लोन पिया,चे, चेह का मतलब, एस्पी 3, D2, देखो, दो और थीन, पाच और एक, चेह, तो इसका मतलब, हैबिनाइशन इस, एस्पी 3, D2, जो मैंट्री बोलो, जो मैंट्री क्या होगी, कि ऑक्ता एक्टा हैड्राल कि होगी ऑक्ता एक्टा एडरल्जमेट्री ऑगी चिक है अब देखो ऑक्ता है ऑक्ताइड्रल्जमेट्री एने फ्लोरीन आगे, चार फ्लोरीन आगे, देखो लगत इतनी एस इस ट्रॉक्ष्यर है, आप देखो, यहां पर अगर मैं ऐसे बना हूँ कि फिर लोन पेर तो हम काउंट करते ही नहीं है, हम तो मुल्टिपल बोंड काउंट करते हैं यहां फिर सिंगल बोंड, तो देखो, क्या बना, स्क्वाइर, और देखो, एक प्रामिड बनाना, स्क्वाइर प्रामिडल बोला, भाई प्रामिडल मत बोला, लोन पेर को तम तभी देखते हैं, नहीं नहीं देखो, तो शेप कैसा हुआ, स्क्वाइर, प्रामिडल, बोलो पता चला, अभी और भी देखेंगे, चलो तो पहले ये चारो और बनाओ, और फिर आगे बढ़ते, चलो आगे बढ़ते, बागी structure भी बनाते हैं, देखो, अभी हमने बनाया है हमारा XCOF4, नेक्स मैं बना रहा हूं मिटन नाइन्थ, नाइन्थ एस XCO2F2, तो फिर से जहरो निजा, नूबल गैस, वेलेंचेयल में किता है एलेक्ट्रॉन, आठ, और और दो पोन आए, फ्लोरी, और एक आगया, लोन पे, चलो जड़ा है बताओ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, SP3, D, अगर SP3D है, तो हाइबिडाजिएशन SP3, D, जोमेट्री क्या होगी, ट्राइगोनल, बाइप्रामेटल है न, इसको मिटाई ही देखाओंगे, यहां से पता ही पढ़ गया, बाइप्रामेटल, ट्राइगोनल बाइप्रामेटल, और अब, अगर XC, जैन ओन है, तो SP3D में, मल्टिपल पॉंट, यह लोन पेर कहा होते थ तो देखो, एक लोन पेर था, बना देता हूँ, तो वरन तो कंफ्यूज हो जाओगी, डबल पॉंट हो, डबल पॉंट हो, दो फ्लोरीन, और एक लोन पेर, तो एक लोन पेर बना दिया, दो डबल पॉंट है, डबल पॉंट भी, एक क्रिटोरिल पोजिशन पर, और दो फो तो शेप कैसा होगा सी सो शेप कैसा हुआ सी सो शेप हो एड़ा नेक्स्ट टेंथ एक्सी ओ थ्री अगर एक्सी ओ थ्री बनाऊंगा तो जैनौ फिर से वैलेंच जल में कितने एलेक्ट्रोन आठ तीन अक्सीजन और एक लोन पेर अब बोलो हाइविडाइशन एक दो तीन चार हाइविडाइशन SP3 जोमेट्री हाँ टेट्रा हेड्रल और टेट्रा हेड्रल है और SP3 यह लोन पेर कहीं भी हो सकता है तो आप ऐसे बना तो XC एक लोन पेर डबल बॉंड हो डबल बॉंड हो डबल बॉंड हो देखो कैसा बन रहे है शेप ग्रमिडल बन रहे है ना देखो कैसा बना शेप ट्राइगोणल ट्राइगोणल प्रामिडल यह घंन सेब ед का थाप से यह भी पूचा जोता है कि से चेप सेम है तो नसफ्ड दीन ओर XC यह तरीकर शेप सेम है, यह पूचे जाएगा, है ना, जोगो next बात करते, Icl2 negative, 11, Icl2 negative, अब Iodin की valential में कितने एलेक्ट्रोन मेंटा, कितने होते हैं, साथ, हेलो जान है न, लेखे एक negative का मतलब किसने होगा है, आठ, आठ में से दो से जोड़ो, क्लोरी, कितने लोन प्यार, तील लोन प्यार, हाइविदाइशन बोलो, क्या होई, SP3D, और जोमेट्री, ट्राइगोनल, बाइप्रामिडल, कैसे बने काइश सुचे, आई, तीन लोन प्यार है, तो तीनों लोन प्यार खाऊंगे, एक्क्यूटोरियल याद है, और दो आयोडी, वो स्वारी, दो क्लोरी, उपर और नीचे, कैसा शेफ, लीनियर, लेनर, 12, 12 हम बनाते हैं, कौन सा मोले किल लो, एसे फू लो, एसे फू नहीं, वोटर की तरह हो जाए खरसे, और टी-सी-ल-फूर, टी-सी-ल-फूर, अब अगर टी-सी-ल-फूर है, तो टी किसके फेमिली का मेंबर है, ऑक्सीजन की याद करो, ओल्ड स्टाइल से, टी-पो, याने टैलूरियम, तो ऑक्सीजन फैमिली है, तो फैलेंशल में कितका अलेक्ट्रोन होंगे, छे, चारबॉन क्लोरीन से बनाएं, और एक क्या आगया, लोन पेर, बुला है पिड़ाइशन, SP3D, जोमेट्री अगेन, ट्रैगुनल, बैट्राविडल, अब एक लोन पेर है, तो देखो TE, यह एक लोन पेर, और बाक्की, CL, CL, CL और, बोलो, क्या हुआ शेप, हुआ, सीसो, बोलो है ना, असान, देखो और देख लेते, BRF3, BRF3, 13, 13, BRF3, या मैं कुछ स्ट्रक्चर जदू हूँ, आप लोग बनाऊगे, आप लोग बनाऊगे, आप लोग बनाऊगे, ना, मैं स्ट्रक्चर दे रहा हूँ आपको, BRF3, और, 14th, BRF5, 15th, NH4 positive, और, क्या दू हूँ आपको, 16th, S3O positive, 17th, कल्लो 4 negative, 18th, PCL 5 तो आपको पता है, PCL 4 positive, 19, PCL 6 negative, और एक लास्ट और दे रहेता हूँ मैं आपको, आप लोग बनाऊँ, फिर मैं इन्हें बताऊंगे, चलो जाओ शुरू, चलो देखो, आगे बढ़ रहे हैं, और मैं बताता हूँ बिटा, देखो, भ्यान से देखते जाना बहुत आसान है, आप लोग अराम से बना दोगे, 1st, यहने 13th, 13th बोला है BRF5, ब्रोमीन क्या है, हेलोजन है, हेलोजन है, हेलोजन की वैलेंचल में कितने है रेक्राउसार, उसने 5 फ्लोरीन आगए, 3, 4 और 5, तो क्या बचा है, एक लोण पेर, अच्छा पहला तो BRF3 है ना, पहला तो BRF3 है, BRF3 बनाओ, BRF3, तो तो तीन बांट और तो लोण पेर, क्या होई आउडाइशन? SP3D, गया ही, अगर SP3D है, तो लोन पेर, मेज़ा खाँंपेर रखते हो, मेज़ा, एक क्यूटोरियल पे, तो BR, यह न, और लोन पर एक लोन पर ही आया और तीन फ्लोरीन है फ्लोरीन और फ्लोरीन कैसा शेप टी शेप शेप क्या है अनुद फिर हाँ रिपल्चन होगा थोड़ा सा टी से अलकाल रिस्टोर्टिट हो जाए लेकिन रहेगा टी शेप ही और जोमेट्री क्या हो जाएगी जोमेट्री हो सबको पता है ट्राइगोनल भाई प्रामिट है अगला देखो फॉर्टीं थ अधियार एफ फइब दो प्रोवीन कितने हैं हां ब्रोवीन में कितने लेक्ट्रॉम साथ कितने फ्लोरीद पांच एक दो जान ऐख और लोन प्राइब होता है एकजी यल पोजीशन पे ड्यट भी जगा अच्छन होता है हुआ बनाऊ ज waktu ए एक टो यह जो रंगा ऑगए एक लोन पे एक जील के अग्याव अब फ्लोरीन ट्रॉरी ट्रॉरी लोरे लोड सिर्ण यह की है अप लोगों ने अभी जोंटी ऐनको पते ही ए तो में में जोंटीन Myra TH are next है आगे बढ़ते हैं देखो, बात करें NH4-positive, अगा NH4-positive की बात करेंगे, तो NH4-positive में Nitros और 15, और NH4-positive. नाइटोदम की valential में कितने electron होते हैं, पांच, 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 पांच में इसे positive आगया, इसके मतलब एक electron हटा दिया वाले, तो कितने बने, 4, 1, 2, 3, 4, 4 है, कोई lone pair है, नहीं है, इसके लाज मैंने क्या बोला तो जब भी lone pair नहीं होगा, तो shape और geometry या होगी, सेम होगी, या तो shape भी क्या होगा, tetra, hydral, अब इसका more correct अगर shape बनाएंगे, तो more correct shape ऐसे होता है, h, n, h, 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 और h positive, जिसना more correct shape, coordinate bond आ जाता है, याने positive terminal item को देते हैं, वैसे हम central item को ही दे रहे है अभी, ताकि हमाई सारे के सारे shape सही बन जाए, और geometry सही बन जाए, और कुछ में आपको याद रखने, next, S3O positive, हाँ, बोलो, हाँ, जो सुनो, जब भी tetra, hydral geometry है, या तो आप angle 90 degree बोलो, या पर 109 degree 28 minute, 29 minute, 28 हाँ, 109 degree 28 minute बोलो, या 90, बोहतार करे, जब भी tetra, hydral geometry होती है, तो वहाँ पर या तो bond angle 90 degree होंगे, या 109 degree, 28 minute, दोनों सेम है, क्योंकि 90, 90, 90 भी पूरा बन जाएगा, और 109, 109 बनेगा, तब भी पूरा 360 ही बनेगा, ठीक है, चलो, दो, आगे बढ़ रहे हैं, और बात कर रहे हैं, 16th के बारे में, 16th है हमारा, H3O positive, अब यार दोखो, NH4 positive, H3O positive, है important है, H3O positive में oxygen है, oxygen की valential में कितन electron, 6, positive है, तो एक electron क्या हो गया, क्या हो गया, और कितने hydrogen चुड़े, 3, और एक lone pair, hybridization क्या हो गई, SP3, और hybridization SP3 है, तो oxygen, lone pair रुख आप एक जगा डालतो, और 3, hydrogen, अर्दों को geometry आपको दीख रही है, geometry कैसी है फिर से, shape, shape कैसा है आपका, trigonal, pyramidal, अचे इसको more correct कैसे बनाते हैं, कुछ के मैं more correct इसलिए बना रहा हूँ, तो आकि आपको पता हूँ, H, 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 और coordinate bond के थूरू lone pair देता है, H positive, इसलिए बना रहा हूँ, तो इस तरह से मना रहे है, square दीख है, O, यह गलती होई है, हाँ, यह गलती होई ने, 4 वो कैसे बना दीमिना रहा है, H, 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 ऐसे होता है, तो आप ऐसे बना सकते हैं, next, आया कल्लो 4 negative, तो कल्लो 4 negative बनाते हैं, को यहीं बना देते हैं, इसको मिठा पे, 17th, 17th is, 17th, कल्लो 4 negative, तो कल्लोरीन के वैलेंच जल में कितने हैं रेक्टरॉन, साथ, एक नगी दिवाए तो कि बना होगे, और oxygen कितने है, 4, oxygen हमेशे क्या बनाता है, double bond बनाता है, हमेशे है double bond बनाता है, तो hybridization क्या होई, SP3, अगर SP3 है तो shape क्या होगा, CL, double bond हो, double bond हो, double bond हो, double bond हो, और कैसा हुआ, tetrahedral shape हुआ, शेप की बात करने हैं, कैसा होगा, tetrahedral, अच्छा, more correct बनाना है, तो more correct में आप क्या करो, negative को terminal item पे देतो, है ना positive or negative जो भी होता है, more correct के लिए आप उसको terminal item पे डाल सकते हो, लो oxygen negative carry करता है, hydrogen positive carry करता है, इसलिए hydrogen को दिया, लेकिन यह भी गलत नहीं है, तो अगर आप यह नहीं बना रहे हो, यह बना रहे हो तो भी हो, सही है, तो कि आप से structure में, नॉर्मल यही पूछेगा, क्या hybridization क्या है, shape क्या है, next का PCL for positive, इनको मिटाई देता हूँ, आप लोग बताते जाना, next का PCL for positive, तो next, 18, PCL for positive, फॉस्फोरस की वरेंचेल में कितने electron, 5 होते हैं कि nitrogen family का है, 4 chlorine है, 3 और 4 और एक positive यह नहीं एक electron रट गया, अगर ऐसा है तो देखो, क्या structure बनेगा, जरा बताओ, hybridization, SP3, hybridization SP3 है, तो geometry क्या होगी? tetrahedron, तो shape भी क्या होगा, tetrahedron, बोलो है आसान, 19th, नीचे बनाये थे, बोलो क्या है, PCL 6, negative, फॉस्फोरस की वरेंचेल में कितने electron होते हैं, 5, एक negative तो 6, 6 के 6 से कौन जुड़ रहा है, chlorine जुड़ रहा है, hybridization क्या होगी? SP3, B2, याने कैसी होगी? octahedral, अब देखो, अगर आप बनाओ तो P6CL, देखो 6CL दीख रहे हैं, तो shape कैसा हुआ? shape कैसा हुआ? octahedral, क्या shape हुआ बिटा? octahedral, बुलो पाद चला, last, क्या है last? last क्या है? IO3, negative, बुला करो, अना, अना नहीं बोल सकते तो ऐसे कर दिया करो, ए, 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 ठीक है, पता चल जाएगा मुझे, last, 20th, IO3, negative, Iodine के valential में कितना है electron? 7, एक negative मतलब 8, रहो, थीन oxygen, एक lone pair, hybridization क्या हुआ? SP3, इसका hybridization क्या है? SP3, SP3 है, तो I, double bondo, double bondo, double bondo, और एक lone pair, बो शेप, कैसा होगा शेप, ट्राइगोनल, प्रामिडल, बोलो पाज़सला, कर पाओगे, आसान है, अब यहां पर कुश्चन कैसे बनते है, कुश्चन बनेंगे, कौन-कौन सी species है, जिनका जो आइसो electronic है, और iso-structural भी है, यहनल में number of electron भी सेव है, और उनका structure भी सेव है, तो iso-electronics इसका मतलब electron सेव है, और structure और geometry में अंतर है, structure मतलब shape है, geometry is different है, तो अब आपको यह बनाने आने चाहिए, ठीक है, चलो, तो vsdpr theory होती है हमारी खताव, अब तो आप लोग shape बना सकते हो, तो आज के लिए इतना ही, बागी next lecture में करेंगे, तो आज के लिए इतना ही, बागी next lecture में करेंगे, के लिए बिटनोट?